ये है टॉक्स न्यूज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं पॉलिटॉक्स राजनीती का कच्चा चिठा ये एक बड़ा संकट है और केंद्र सरकार को इसको लेकर राज्यो की मदद करनी चाहिए घेलोत के बयान पर उपनिता पतिपक्ष राजिन राठों ने पलटवार करते वे कहा कि प्रदेश में बिजली संकट उने पर आप केंद्र पर आरूप लगाकर अपनी जिम्मेदारी स पल्ला नहीं जार सकते प्रदेश में बिजली के अबुद्फूर्व संकट के लिए आपकी सरकार का फूप्रवन पूनत जिम्मेदार है देश प्रदेश में बिजली संकट पर राजनीती जारी है लेकिन बिजली संकट का खाम्याजा आम जनता और किसान भुगत रहे हैं शहरों और ग्रामिड इलाकों में बिजली के कटोती की जा रही है बिजली संकट पर सीयम अशोग गहलोत ने केंदर सरकार को आड़े हाथ लेते वे कहा कि देखें ये विवात का विशयरी होना चाहिए ये पूरे कंटी के अंदर विशयरी नोर्थ इंडिया के अंदर बड़ा क्राइशेश है और हो सकता क्राइशेश बड़े आगे है और कंटी सागार को पुरे राजियों कोनेट करना चाहिए कि अदिकान राजिये विशयरी संकर को लेके कंटी सागार को कनवे कर चुके हैं ये संकर कितना बड़ा होगा वो कोई नहीं कह सकता है कोल इंडिया को चाहिए कि वो खुद आगे बढ़ करके उस्टी जिम्मवारी भी है वो राजियों से बाचित करें क्या रिक्वार्मेंट क्या उनकी दिक्कत हैं क्योंकि खाली कोल माईंजे पानी बढ़ गया वरतास से वो तो एक कार्ण होगा पर जहां तक मुरे दानकार पुरे कंट्री में हैं करीब करीब काफी राज्यों में हैं और दिली राज़ता नहीं है उताफ देखरों क्या हो रहा है ब्रेकर उट होने तक की बात होने लग गई है विजली संकट पर निशाना साते वे सिये मशोग घ्यलोप ने कहा कि कि चाइना में पुरा क्राशेस है यूरोप में क्राशेस है कोईले के दाम है दुनिया के मुलकों में इंडोनेश्य सही तो शाइपार गुना ज्यादा बढ़ गए हैं और बढ़ने के बावरे कोईला मिलने रहा है दाम बढ़ गे कोईला एवेलेबल ने फिर भी इस्तती बड़ी अजीब हो गरीब बन रही है सुनके आश्यर होता है कोई कहें कि मार्च के अंदर मार्च तक ये कोल का संकर रहेगा ये सुनके ही हमें आश्यर होता है दुख होता है ऐसे वक्त में केंदर सर्का की जिम्मार किश्क ये संदे निखा लेगी पान्तोगोड़ although udah बताद है यो बहुत ममुली तया कि गांद्र आर्वर एवेलेबल कोईले विक्ते और खईते हैं लगांद्र पान्तोगौड называется का मायने रखते हैं इस प्रगार की ख़बर देने को फाइदा नहीं है के अंदर की जभिवारी है और मुझे उम्मीद है कि जो के अंदर यह उड़ा मंतरी है वो स्रक्षम है उप्रक्मीद है कि वो वो जिस पर कार्णिट कर रहे हैं राजियों को बिजली को लेकर के वो को हल निकालेंगे बजाए इसके कि हम लोग राजियों के उपर जिम्मेदारी डालने के बायान पर उपनेता पतिपक्ष राजिन राठोर ने पलट पार किया है राठोर ने कहा कि मुख्यमंत्री जी ओल इंडिया कंपनी के चेर्मेंट के बयान से इसपस्ट है कि कोईला प्रबंध को लेकर राजिय सरकार कितनी गंबीड है सरकार ने पूरे साल कोईला नहीं लिया और 600 करोड रुपए भी बकाया है प्रदेश में बिजली संकट होने पर आप केंदर पर आरूप लगा कर अपनी जिम्मेदारी से पल्ला जाड रहे हैं राजिय सरकार को आड़े हाथ लिते वे राजियन राठोन ने कहा कि प्रदेश में हाहा कार मचने के बाद अब जाकर गेलोग सरकार आनन पानन में अपने अफसरों को इधर उधर भेज कर भाग दोड कर रही है प्रदेश में बिजली के अबुद्पूर्व संकट के लिए आपकी सरकार का फूप्रबंध उनत जिम्मेदार है किसानों और ग्रामिर जनता के परिशान होने का हवाला देते वे राजियन राठोन ने कहा कि पिछले 10 साल में पहली बार जब गाव में 8-10 घंटे बिजली कटोती होने से किसान सबसे ज़्यादा परिशान है एक तरफ किसान टीपीए खात को लेकर घंटो लाइन में खड़ा रहने को मजबूर है वहीं बिजली संकट की सबसे ज़्यादा मार भी किसान जहल रहा है जबकि किसानों के लिए यह समय पसलों की वुवाई का होता है बता दे कोईली की कमे के चलते बिजली उतपादन इकाईयों में उतपादन धप पड़ा है बिजली कमपनियों के द्वारा सभी जीला मुख्याले और सभी नगरपालिका छेत्रों में दिन के समय एक घंटे की बिजली कटूती की जा रही है जबकि ग्रामिन इलाकों में तीन से चार घंटे की कटूती की करने का फैसला किया गया है ग्राजधानी जैपूर सहित प्रदेश के कई जीलों में बिजली कटूती की जा रही है पॉलिटॉक्स वीरो जैपूर